हेतु।
आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। जिन शासन देव, जिन शासन माता को नमन। atmagyani सदगुरुदेव युग प्रधान आचार्य भगवंत के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय मुनिवृंद, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, हम सभी तत्वार्थ सूत्र के माध्यम से दूसरे अध्ययन में जीव प्रकरण के अंतर्गत जीव के असाधारण भाव का चिंतन चल रहा है। असाधारण भाव क्यों कहा? षट द्रव्यों में ये भाव सिर्फ जीव में ही प्राप्त होते हैं, अन्य द्रव्यों में ये प्राप्त नहीं होते। जीव और अजीव की पहचान करनी तो कैसे मालूम पड़े? तो जीव के भावों के बारे में पता है। सर्वप्रथम आचार्य उमा स्वाति ने जीव प्रकरण में जीव के असाधारण भाव बताए। औपशमिक, क्षायिक, क्षायोपशमिक, औदयिक और परिणामिक, ये पांच भावों की चर्चा चली। चार भावों पर हमने चर्चा की। औपशमिक अर्थात जो कर्म उपशम हो जाए, क्षय नहीं हुए, लेकिन जैसे राख पानी में नीचे बैठ जाती है और ऊपर का पानी एकदम शुद्ध दिखता है, ऐसे जिस समय हमारा कार्मण शरीर सत्ता में तो है लेकिन उपशम हो गया है और जीव उस समय अपने स्वभाव में है, ज्ञाता दृष्टा भाव में है, उन कर्मों का प्रभाव उस क्षण में उसके ऊपर नहीं है। आप देखते हैं कई बार अपने जीवन में आप बिल्कुल शांत होते हैं, आनंद पूर्वक अपना व्यवहार चला रहे होते हैं, अचानक कोई घटना, कोई परिस्थिति, कोई वातावरण ऐसा बन जाता है कि आप एकदम से विभाव में चले जाते हैं। तो वो विभाव क्या है? जो कर्म उस समय उपशम हुए थे वो एकदम से उदय में आ गए और आप उस वातावरण में बह गए। कुछ क्षणों के बाद फिर होश आया कि अरे मैं विभाव में चला गया, क्यों चला गया, क्या विषय था? ये परिस्थिति को मैं अपने स्वभाव में रह करके भी तो क्षय कर सकता था, लेकिन उस समय दबे हुए कर्म उछाल मारते हैं, बाहर का तो निमित्त बनता है। कहते हैं ना, जलती आग में जरा सा कोई पेट्रोल और डाल दे एक शांत व्यक्ति होता है, शांत गुरु होता है और साथ में कोई अशांत चेला बार बार तंग करने वाला होता है, तो उसका जो कषाय उपशम हुआ हुआ है वो क्या हो जाता है, जागृत हो जाता है। जैसे अपन सुनते हैं ना चंडकौशिक की कहानी। चंडकौशिक दो गुरु शिष्य थे। भूतकाल में गुरु शिष्य यात्रा कर रहे थे। शिष्य शब्द ज्ञानी था, गुरु गंभीर थे। चलते चलते विहार करते करते किसी पंचेंद्रिय जीव के ऊपर पांव पड़ गया। हो सकता है संयोग से वो मृत्यु को भी प्राप्त हो गया हो। अब ये विभाग गुरु का था, गुरु से दोष लगा, गुरु अपनी आलोचना खुद करेगा, खुद प्रतिक्रमण करेगा, खुद प्रायश्चित कर लेगा। लेकिन शिष्य ने गुरु को बार बार उकसाया, दिन भर उकसाता रहा, गुरु शांत रहे। शाम को प्रतिक्रमण के समय भी उकसाया। अंततः उनका औपशमिक जो भाव था वो क्या हो गया, उदय में आ गया, तीव्रता में आ गया और इतने विभाव में चले गए कि वो उस शिष्य को दंडित करने के लिए उठ करके उसको मारने को दौड़े। और कर्म ऐसा उदय आया कि शिष्य तो साइड में हो गया और उनका सिर क्या हो गया, खंबे से टकरा गया। उस आर्त ध्यान की स्थिति में, आर्त ध्यान कितना खतरनाक है, इतने जीवन भर की साधना थी, कषाय उपशम कर रखे थे व्रतों से, नियमों से, तप से, लेकिन कोई निमित्त पा करके जीव विभाव में चला गया, आर्त ध्यान में चला गया और उस दशा में मृत्यु को प्राप्त करके व्यक्ति आर्त ध्यान करता हुआ मगर मृत्यु को प्राप्त करे तो कौन सी गति में जाता है? आर्त ध्यान में जाए तो तिर्यंच, रौद्र ध्यान में जाए तो नरक। तो वहां वो तिर्यंच गति में चले जाते हैं। तिर्यंच गति में अब आप कहोगे कि चंडकौशिक ने इतने जीवन भर उस गति के कारण और पूर्व भव के कर्म के कारण वहां पे ऐसे बंधन बांधे, लेकिन साधु जीवन का की हुई अनुष्ठान खाली नहीं गया। आप कहोगे कैसे क्या हो गया, कैसे सांप बन गया साधु? साधु जीवन में किए हुए अनुष्ठान उसके खाली नहीं गए। उस अनुष्ठान का पुण्यानुबंध पुण्य की कतारें लगी कि तीर्थंकर स्वयं उसके पास दर्शन देने आए। क्या है? तीर्थंकर स्वयं चल करके उनके पास दर्शन देने आए और तीर्थंकर के एक वचन से बोध पा लिया। क्या बोध वचन दिया भगवान ने? बुझ बुझ चंडकोशिया, बोध को प्राप्त करो। उसी समय उसको जाति स्मरण ज्ञान हो गया और देखा मैं क्या था और कहाँ आ गया।
कषाय के वशीभूत, आर्तरोध्यान के वशीभूत, विभाव के वशीभूत मेरी ये गति हो गई। कहाँ मैं साधु जीवन में उच्च साधना कर रहा था और कहाँ मैं इस तिर्यंच गति में आ गया, नीच गति में आ गया और जीवन भर मैंने इस गति में फुंकार मार मार के कर्म बांध लिए। अंतःकरण में पश्चाताप की आग चली, प्रायश्चित का भाव चला और अपने मुंह को बीम जो बिल था उसके अंदर डाल दिया और शरीर को बाहर रहने दिया। परिणाम स्वरूप जो लोग उससे डर रहे थे वही लोग उसकी भक्ति करने आए। अब भक्ति करते करते लोग भाव में अंधे हो जाते हैं और भक्ति में उन्होंने क्या किया, सांप को क्या पिलाते हैं? दूध पिलाते हैं। और दूध के साथ हजारों चींटियां वहां पर क्या हो गई, पहुंच गई। और उन चींटियों ने क्या किया, उनके शरीर के ऊपर उपसर्ग दिया। और आत्मार्थी क्या करता है, देखिए जब उपसर्ग आए तब आत्मार्थी क्या करता है, जड़ और जीव का भेद करता है। ये देह पर है, पराया है, इस देह के वशीभूत मैंने बहुत सारे कर्म बांध लिए, इस देह के लिए मैंने कितने कर्म बांध लिए, अब ये देह निमित्त बनेगी कर्म क्षय करने के लिए। और उसी समय वो स्वभाव में चले गए और स्वभाव में स्थित होकर के अपनी समाधि में लीन रहे। कर्म तीव्रता से उदय में आते गए और वो अपने स्वभाव में समाधि में बने रहे। उस भव के और पूर्व भव के कर्म क्षय करते गए और अंततः तिर्यंच योनि में रहते हुए भी समाधि पूर्ण शरीर को छोड़ करके, धर्म ध्यान में शरीर छोड़ करके पूर्ण कर्म क्षय नहीं हुए तो कहते हैं वहाँ से वो देवलोक में गए और वहाँ से आगे भव करेंगे और मोक्ष चले जाएंगे। तो भावों का बहुत बड़ा महत्व है। इसलिए जीवन में तीन ही बातें हैं, भाव, स्वभाव और विभाव। भाव ये जो हम चर्चा कर रहे हैं, कर्म के अधीन हमारे पांच तरह के भाव बनते हैं। जब कर्म क्षय होते हैं, उपशम होते हैं, तब औपशमिक भाव है तो जीव का स्वभाव ही, पर उस समय वो स्वभाव लगातार नहीं टिकेगा। कर्म दबे हैं, जैसे कर्म उदय में आ गए तो फिर वो कर्म के साथ मिलकर के वापस वही विभाव में चला जाएगा। क्षयिक भाव जिसमें कर्म क्षय कर दिए, अब चाहे कुछ हो, विभाव प्रभाव नहीं करेगा और कर्म क्षय करता करता अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ जाएगा। क्योंकि नीचे अब राख नहीं है, कितना ही पानी को हिलाओ, कितना ही उसके बटन दबाओ, जिसको औपशमिक होते हैं उसको क्रोध आ जाता है, जिसको क्षयिक होता है वो उस घटना को क्या करता है, स्वभाव में रह करके सहजता से निपटा देता है, क्षय कर देता है और उस विपरीत परिस्थिति में सुख में रहता है। जैसे हम कहते हैं कि गस्सु कुमार bhagwan mahaveer का जीव जब कानों में कीले ठोके जा रहे थे, हमको लगता है कितना दुख, क्योंकि हम शरीर को देख रहे हैं। हम क्या देख रहे हैं, खाली उस उपसर्ग को देख रहे हैं, लेकिन भगवान दुखी नहीं थे। दुखी में कोई कर्म काट ही नहीं सकता। जो लोग शरीर के स्तर पर जी करके दुख होकर के कर्म काट रहे हैं की कोशिश कर रहे हैं, वो कर्म काट नहीं रहे, वो कर्म बांध रहे हैं। भले कैसी विपरीत परिस्थिति है, कितना ही भयंकर रोग है, अगर वो दुखी है तो वो कर्म काट नहीं रहे, कर्म बांध रहे। क्योंकि दुखी कौन होता है? जो शरीर के स्तर पे जीता है, जो देह के स्तर पे जीता है, जो अपने को देह मानता है, वो दुखी है। भयंकर से भयंकर असाता वेदनी कर्म का उदय हो या सब प्रकार की अनुकूलता हो राजा की तरह, दोनों में सुख नहीं है। असाता वेदनी में सुख का अभाव नहीं है, जिसे हम दुख कहते हैं, भगवान उसको कहते हैं सुख का अभाव नहीं है, और साता वेदनी में सुख नहीं है। सुख कहाँ है? सुख जीव में है। और जो जीव में रहता है ना, भेद ज्ञान में रहता है, जड़ और जीव का भेद करके जीव में स्थित होता है और उस समय में अपने में स्थित होकर सुख का अनुभव करता है, वो कर्म की उदीर्णा करता है। कैसा भी भारी असाता वेदनी आ जाए तो उससे प्रभावित नहीं होता, स्वभाव में टिका रहता है। और कितना ही साता वेदनी आकर के उसको अनुराग में फंसाने करे, अनुकूलता की कोशिश करे, फिर भी वो उसके भ्रम में फंसता नहीं कि उसको पता है ये सुख नहीं है, सुखाभास है, ये मुझे भ्रमित करने के लिए आया है, मैं इसमें भ्रमित नहीं होऊंगा। सामान्य व्यक्ति क्या करता है, पुण्य के उदय में भ्रमित हो जाता है और समझता है मेरे जैसा कोई सुखी नहीं, सब दुखी लोग दीक्षा ले रहे हैं, घर में कोई माँ बाप नहीं है, कोई परिवार नहीं है, कोई ऐसा नहीं है, कोई इसको परिस्थितियां आ गई, वो दीक्षा ले रहे हैं। वैसा नहीं है। परिस्थितियां तो मात्र निमित्त बनती है उसको वैराग्य देने के लिए, पर जिसको जीव की दृष्टि मिल गई और जो जीव में स्थित हो गया वो उस समय अनंत सुख का अनुभव करता है। बड़े से बड़ा चक्रवर्ती भी अगर भोग में आसक्त हो तो वो सुखाभास के भ्रम में सारी जिंदगी खो देता है और अंत में सातवीं नरक का बंधन बांधता है। और चक्रवर्ती जैसा जीव भी पुण्य के अनंत उदय में आसक्त नहीं होता है और उसको सुख नहीं मानता है। किसको?
सुख सुविधा के साधनों को और पुण्य को। सुख नहीं मानता है, ये खाली कर्म है। क्या है? पुण्य कर्म से ये सब साधन मिले हैं, पर वास्तव में इनमें सुख नहीं है। सुख तो जीव में है और वो जीव का ध्यान करता है, जीव में रहता है और प्रतिपल प्रतिक्षण आनंद का अनुभव करता है। वो समय आने पर सब सुख के साधनों का त्याग करके आत्मा में स्थिति को बढ़ाते हुए मोक्ष मार्ग में आगे बढ़ जाता है। और वो है सुखाभास से आगे सुख का अनुभव। तो हम बात चल रही थी स्वभाव की, जो जो स्वभाव में रहते हैं, और ये स्वभाव की ही स्थितियां हैं पांचों भाव। मूल जीव का स्वभाव ही है, पर विभाव में इन कर्म के अधीन कैसे कैसे जाता है और वापस स्वभाव में कैसे आता है, ये इस भाव बताए। तो क्षयिक भाव की चर्चा हमने की, फिर क्षयोपशमिक भाव, कुछ उपशम और कुछ क्षय, जो कुछ तो जड़ से क्षय कर दिए और कुछ कर्मों को उन्होंने क्या किया, कुछ कर्मों को जड़ से क्षय कर दिया, कुछ को उपशम कर दिया, या अभी सत्ता में पड़े हैं, पीछे हैं जो कुर्सी में जाके ले। चौथा है, आज चौथे भाव की बात करेंगे, औदायिक भाव। द्रव्य क्षेत्र काल और भाव के निमित्त से कर्म का फल देना उदय है। द्रव्य क्षेत्र काल और भाव के निमित्त से कर्म का फल देना उदय है। द्रव्य रूप से जो कर्म हमने बांधा था वो उदय में आया। क्षेत्र जिस क्षेत्र में है उस क्षेत्र की अपेक्षा से, काल पकने पर और भाव के निमित्त से कर्म का फल देना उदय है। उदय से जो भाव होता है उसे औदयिक भाव कहते हैं। यह एक प्रकार का आत्मिक कालुष्य है। जब कर्म उदय में आते हैं, आत्मा में अनंत सुख अष्टगुणों की संपदा होते हुए भी हम उदय के साथ बह जाते हैं, उस समय में महसूस नहीं कर पाते। सत्ता में गुण पड़े, लेकिन उदय का भाव इतना प्रभावशाली है कि उस समय में अपने निज स्वभाव को हम चूक जाते हैं और उस उदय के साथ बह जाते हैं। जो कर्म के विपाक अनुभव से वैसा ही होता है जैसे मल के मिल जाने पर जल में मलिनता होती है। वो कर्म का उदय ऐसा होता है जैसे शुद्ध जल है और उसमें गंदगी डाल दी है आपने या राख घोल दी है, तो उस समय पूरी राख वाला पानी लग जाता है। हम लगता है ये पानी राख वाला है, इसको छोड़ दो। ऐसे ही जिस समय कर्म की तीव्रता आती है, उदय की, क्रोध की, मान की, माया की, किसी भी प्रकार के कषाय की, मोह की, है ना, उस समय में शुद्ध जीव साथ में होते हुए भी मिक्स होने से ऐसा लगता है कि ये मोह वाला जीव है, ये मिथ्यात्व वाला जीव है, और ऐसा करके हम उसको छोड़। तो ये उदय भाव, इनका विस्तार आगे चलेगा। परिणामिक भाव, जब ये कोई कर्म का प्रभाव नहीं है फिर भी जीव किसी न किसी परिणाम में रहता है, वो परिणामिक भाव है। परिणामिक भाव जो भाव कर्म की अपेक्षा के बिना स्वभाव से ही होता है, वह परिणामिक भाव है। जीव की जो स्वतः आप ही आप परिणति होती है वह परिणामिक भाव कहलाता है। इसे इस तरह भी कहा जा सकता है कि कर्मों के उदय, उपशम, क्षय और क्षयोपशम से अलग, कर्मों के उदय, उपशम, क्षय और क्षयोपशम से अलग जीव का जो भाव है सहज रूप में कर्म के प्रभाव के बिना, वो भाव है परिणामिक भाव। ये सभी पांचों भाव के जीवत्व गुण की अपेक्षा से हैं। अब इन पांच भावों से हम जीव है या अजीव है इनको पहचान लेते हैं। अब मैं आत्मा हूँ ये कैसे पहचाने, या मैं जड़ हूँ, दोनों को पहचान में भेद करने के लिए ये जीव के पांच भावों की यहाँ पे चर्चा करके आचार्य श्री ने, उमा सती जी ने जीव प्रकरण में प्रवेश करने की विधि बताई। अब इन पांच भावों का विस्तार बता रहे हैं, इनके भेद प्रभेद बता रहे हैं। द्वि, दूसरे सूत्र में द्विन वाष्टा दशेक विशंति त्रिभेदा यथाक्रमम, उक्त पांचों भावों के अनुक्रम से, जो ऊपर पांचों भाव की बात की वो अनुक्रम से, अब नाम रिपीट नहीं किया वापस वापस क्योंकि संक्षेप में सारी बात देनी है, तो क्रम अनुक्रम से दो, पहला कौन सा है औपशमिक, औपशमिक के दो, दूसरा क्षयिक, क्षयिक के नौ, और क्षयोपशमिक के अठारह, और औदयिक के इक्कीस, और पारिणामिक के तीन। औपशमिक भाव के दो, क्षयिक के नौ, क्षयोपशमिक के अठारह, इस प्रकार औदयिक के इक्कीस और पारिणामिक भाव के तीन भेद हैं। ये पांचों भाव कुल तिरपन प्रभेदों से प्रभे-, प्रभेदित होते हैं। इनको भेद प्रभेद करते हैं तो तिरपन भेद बन जाते हैं इन पांच भाव के। अब सूत्र नंबर तीन में सम्यक्त्व चारित्र्य, जो पहला है औपशमिक भाव, उसके दो भेद कौन से हैं? तो सम्यक्त और चारित्र, ये दो औपशमिक भाव हैं। इस सूत्र में औपशमिक भाव के दो भेद बताए, एक औपशमिक सम्यक्त और दूसरा औपशमिक चरित्र। सम्यक्त के भेद हमने पहले अध्ययन में देखे, उसी के अनुसार जो औपशमिक सम्यक्त है वो दो प्रकार का है। जब मोहनीय कर्म के हमने दो भेद किए, कितने भेद किए? कौन कौन से? मोहनीय कर्म के दो भेद कौन से? रोज स्वाध्याय सुनते हो, दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय। कुल मोहनीय कर्म के अट्ठाईस भेद हैं, उसके मोटे रूप में दो भेद कह दिए, दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय। अब दर्शन मोहनीय के तीन भेद हैं, कौन से? मिथ्यात्व मोहनी, सम्यक्त्व मोहनी और मिश्र मोहनी। इन तीनों कर्म को जब उपशम कर देता है तो वो औपशमिक क्षमिक। मिथ्यात्व को सत्ता में पड़ा है मिथ्यात्व, लेकिन वर्तमान में उसको उपशम कर दिया।
ऐसे ही सम्यक्त मोहनीय को उपशम कर दिया, ऐसे ही मिश्र मोहनीय को उपशम कर दिया। और जब ये सम्यक्त मोहनीय उपशम होती है तो उसको सम्यक्त को औपशमिक सम्यक कहते हैं। ऐसे ही चारित्र मोहनीय, चारित्र मोहनीय के जो है चार भेद तो इस सम्यक के जब औपशमिक होती है तो उसमें चले जाते हैं, वो है अनंत अनुबंधी, क्रोध, मान, माया, लोभ। ये चार और तीन सात भेद जब औपशमिक होते हैं तो हमको दर्शन सम्यक की, सम्यक औपशमिक सम्यक की प्राप्ति होती है। और इधर औपशमिक चारित्र में बाकी के जो सत्ताईस भेद हैं, देखिए दर्शन मोहनी के उपशम से सम्यक होता है, चारित्र मोहनी के उपशम से चारित्र, चारित्र मोहनी के उपशम से चारित्र होता है। औपशमिक सम्यक के प्रथम अध्याय में तो जिसमें तन्नी सर्गाद अधिगमादा ये विवेचन किया था, वहाँ पे ये सम्यक कैसे होती है, नैसर्गिक और अधिगम से। सम्यक चारित्र सम्यक ज्ञान के बाद कर्मों के आगमन की क्रिया के उपरत होता है। औपशमिक चारित्र में मोहनीय कर्म की शेष इक्कीस प्रकृतियां, क्योंकि सात प्रकृतियां उसमें चलेगी, शेष इक्कीस प्रकृतियां अर्थात अप्रत्याख्यानावरण, प्रत्याख्यानावरण, संज्वलन, क्रोध, मान, माया, लोभ, यानी चार तरी बारह, अनंत अनुबंधी पहले चला गया तो यहाँ पे आया अप्रत्याख्यानावरण की चार, प्रत्याख्यानावरण की चार और संज्वलन की बारह और नौ कषाय की नौ, बारह और नौ इक्कीस। नौ कषाय कौन से हैं? हास्य, रति, अरति, भय, शोक, जुगुप्सा, स्त्री वेद, पुरुष वेद, नपुंसक वेद। ये कषाय नहीं है, पर ऐसी हरकत करने से व्यक्ति के अंदर में कषाय जागते हैं। आप हंसी मजाक करो क्या हो जाएंगे? लड़ाई झगड़े हो जाएंगे। हास्य, रति, किसी से ज़्यादा प्रेम करो, किसी से अरति, किसी से प्रेम कम करो, वहाँ पे भी राग द्वेष पैदा हो जाएगा। हास्य, रति, अरति, भय, भयभीत हो, वहाँ वो भयभीत होना मोह कर्म का उदय है। भय में आप फिर भयभीत होकर के झूठ बोल जाते हो, भयभीत होकर के कुछ भी गड़बड़ करते हो, वो सारे कषाय उत्पत्ति के कारण है। तो भय, शोक, शोक में जब डूबते हो तब भी ऐसा होता है। जुगुप्सा, किसी से घृणा करते हो। स्त्री वेद, पुरुष वेद, नपुंसक वेद, जब इन वेद का उदय आता है तब भी ये कषाय उत्पन्न होती है। तो ये बारह और नौ इक्कीस भेद जब उपशम होते हैं तो आपका चारित्र औपशमिक चारित्र कहलाता है। सम्यक्त उस समय भी आप ऐसे रहते हो जैसे बिल्कुल वितराग, जैसे वो कर्म क्षय है, यानी उपशम हो गए हैं, एक भी उदय में नहीं है वर्तमान में। तो उस समय की आपकी स्थिति ऐसी है जैसे केवली भगवान जैसा सुख आप अनुभव कर रहे हैं। लेकिन थोड़ी देर के बाद वापस आप जैसे ही विभाव में चले जाते हैं तो वो वापस कर्म उदय में आ जाते हैं। तो ये औपशमिक है।
अब है अगले सूत्र में दिया है ज्ञान दान दर्शन, ज्ञान दा, ज्ञान दर्शन दान लाभ भोगो भोग वीर्याणि च। सूत्र क्रमांक चार में ज्ञान दर्शन दान लाभ भोगो भोग वीर्याणि च। केवल ज्ञान, केवल दर्शन, दान, लाभ, भोग, उपभोग, वीर सम्यक और चरित, ये नौ भेद क्षायिक भाव के हैं। इसकी चर्चा हम यथा समय व्यवस्थित करेंगे। Acharya.